अज काल गर्मियों के दिन में बहुत ही मचर बहुत तकलीफ देता है मचर बहुत तकलीफ होने के कार हम लोग은 सो तो नहीं पाते गर में पर मोटीनव जलाते हैं और मक्षड को भागाते हैं लेकिन आप क्या जानते हैं कि लिक्वीड वlu नीम को सुखाने हैं एक दिन के लिए मैंने इसको रखा और धूबुती तेज हो रही है तो एक दिन में नीम की पत्कियां सुख जाएगी तो नीम की पत्ती जब सूख जाए तो हमें क्या करना है इसके अंदर इदेखे, इसतरे से पूरी पूरी नीम की पत्ती हमारी सूख चुकी है, अब चलते हैं next step के उपर, यहां पर मैं रहा हूं प्याज के सूखे वे चिलके, यहां सूखे वे चिलके लेने, गीले चिलके बि कोई दिक्कत नहीं है वरना आप चाहें तो एक कटोड़ी के असपास ले सकते हैं यहां पर मैंने लिया है इसके अंदर तेजपत्ता इसका फ्लेवरी बहुत स्ट्रॉंग होता है तेजपत्ता भी है न हमारे मच्छर को भगाने में बहुत ही ज़्यादा काम करेगा और क्यों हम कपूर ले सकते हैं जो हम दिवाली के अंदर भी जलाते हैं और घर में कपूर जलाते हैं तो कहते हैं एनरजी बहुत अच्छे आती है और नेगेटिव एनरजी भग जाती है और इस तरह से छोटी टिक्या भी आती है कोई सी भी टिक्या हो आप ले सकते हैं अगर बड़ से ही मच्छर भाग सकते हैं तो हम लिक्विड और हमारे मैट क्यों जलाएं हमारे परिवार को नुक्सान क्यों दे हमारे घर को नुक्सान क्यों दे बच्चों को नुक्सान क्यों दे क्यों कि उससे कई तरह की बिमारिया होती है मैं आपको बताया पहले भी तो बस यह मैंने 10 तेज पत्ता है इसके अंदर मैंने डाल दिया और इसके बाद मैं इसके अंदर डाल रहा हूँ लॉग जी हाँ इसका हमें पाउडर बनाना है बिलकुल सा और टिक्या मैंने तोड ली थी तोडने के बाद ही हमारी कपूर की टिक्या इसके अंदर डाल रहा हूँ कि अच्छी आप सालबर्टागे से रख सकते हैं। यूज कैसे करने वह बता हुँ। यहां पर मैं ले रहा हुँ। मैं पूलओं मिट्टी का दीपक जीहां। दीपक की साइस के उपर कोई डिपेंड नहीं है। छोटा हो दीपक बड़ा हो। कोई सा БИक आप दीपकक ले लीजिए क्काटे लीजिए दीपक नहीं है कोई दिक्कत नहीं है और यहां पर मैं ले रहा हूं सर्सो क fum क तेल की आपको मलबुढ़ाया है महला हूं फ्लिवर बहुत होता है और दो chu bizarre डाल रहा है इसके उन्दर सर्फोग तेल हो नीम का तेल हो चो आपको पसंद ले सकते हैं इसे एक बार मिक्स कर दीगे हैं यृष्टी नहीं तर बताओ देमेगा इस चीज का ध्यान रखीगा पत्ली पत्ती नहीं लेनी है इसके अंदर थोड़ी मोटी लेनी है कि इसका जो फ्लेवर है जब जले तो ये काफी अच्छी तरह से इसका धुआ भी आए और वो अच्छा सा रहे तो बस ये हमारी बाती बत्ती जिसे हम बोल रहे हैं आपके यहा के कमरे के अंदर रख देना है और कमरे में रख के उसको बंग कर देना है मैं आपको दिखाता हूँ इसके अंदर जब इसको जराएंगे न हम तो इस तरह से इसके अंदर एक धुआ सा उठेगा देखी काला धुआ सा उठ रहा है ना ये काला धुआ जो उठेगा ना ये हम आप जला सकते हैं आराम से और रूम को कर दीजिए बंद और बंद करने के बाद इसे जब तक यह जल रहा है जब तक जलने दीजिए उसके बाद आप देखिए एक भी मच्छर आपको वहाँ पर नहीं मिलेगा न मक्खी मिलेगी तो कैसा लगा दोस्तों